नमस्कार दोस्तों स्वागा थे आपका इन्फोर्मेशन सेंटर पर आज मैं आपको बताऊंगे हाथ देखने का समान्य नियम हाथ देखने का समान्य नियम तथा क्रम हाथ देखने का सर्विस्टेस्ट समय प्रातय सूर्य उदय से लेकर चार घंटे बात तक का है उस समय रेखाएं इसपस्ट होती हैं और दिन के उजाले में हाथ का रंग और रेखाओं का रंग ठीक ठीक दिखाई देता है अगर दिन का उजाला नहीं मिल सकता हो तो परियाप्त प्रकाश में हाथ देखें वैशूर्य का हो या बिजली का प्रकाश हो हाथ देखना कहां से आरंब करें ताकि कोई लक्षन चूक न जाए इसलिए अपनी सुविधा के लिए एक कागच पर वैक्रम लिखकर रख लें जिसके अनुसार हाथ देखना है अनेक बार सवाली के प्रस्न का उत्तर तुरंत ही रेखाओं से प्रकट हो जाता है लेकिन कई बार प्रस्न का उत्तर इसपस्ट नहीं होता है उदानता हाथ करमट व्यक्ती का है या सोच विचार करने वाले का या करमटता और विचार शीलता का संगम है Fingerprints बताते हैं कि व्यक्ति अपनी हट पर अड़ने वाला है या मान मनुवल वाला है इसी प्रकार नाखून से भी व्यक्तित्व का पता चलता है परवत भी संकेत देते हैं उन सभी संकेतों को समझ कर आइस परस्ट प्रेशन का उत्तर खोजना पड़ता है यह प्रशन हमेशा पामिस्ट के सामने रहता है कि सबसे पहले हाथ देखना कहां से शुरू किया जाए इस बिसे में हमारा मत है कि सारे हाथ पर उचट्टी निगाह डाल कर देखें कि हाथ में सुव लक्षन कौन सा है जो भी रेखा अच्छी हो या जो भी परवत अच्छे लक्षनों से युक्त हो पहले उसका फल बताएं मुक्की तथा मादिमिक रेखाओं में बीती घटनाएं सवाली को पता लगे कि हाथ समझ में आ रहा है यदि दो तीन घटनाएं बताने पर भी सवाली इंकार करे तो दो कारण हो सकते हैं या तो हाथ समझ नहीं आया या सवाली जूट बोल रहा है दोनों दशाओं में वे हाथ देखना बंद कर दीना चाहिए क्योंकि इससे अपशे होता है यदि पामिस्ट को भी कोई हाथ समझ नहीं आता है आपके हस्त पठन बंद करने का फल यह होगा कि यदि सवाली सच छिपा रहा होगा तो आपके इस इंकार से सच बोलने लगेगा उसके बाद हाथ को बिस्तार से देखना चाहिए कई हाथों में प्रकटता कोई शुब लक्षन नहीं होता कि जिससे बात शुरू की जा सके किन्तु यदि करने से सुब लक्षन मिल जाते हैं उसी पर जोड देकर पामिस्ट सवाली का सबसे पहले फल बताएं इससे सवाली की आशा बदेगी सुब लक्षन बताने के बाद अन्य असुब लक्षनों का फल बताना चाहिए किन्तु असुब बताते समय उचित शब्दों का चुनाफ करें कड़वी दवाई को मीठा लेप लगा कर या उसे कैप्सूल में रख कर दिया जाता है यदि एक हाथ में लक्षन असुब हैं दूसरे में शुब हैं तो शुब ही बताना चाहिए यदि दोनों हाथ में असुब कह रहे हैं तो असुब बात बताते समय यह भी बता देना चाहिए कि अशुब को शुब में बदलने के वैज्ञानिक उपाए भी हैं सवाली को यह अवश्य बताना चाहिए कि रेखाएं बदलती रहती है यहाँ ध्यान देने वाली बात है फिंगर प्रिंट्स नहीं बदलते है अब आप सवाली से कह सकते हैं कि अब तक हमने आपके हाथ का समाने हस्त पठन किया है यदि आपका कोई विशेश प्रस्न रह गया हो तो पूछ रहें विशेश प्रस्न का उत्तर यदि हाथ पर इसपस्ट ना हो तो हाथ पर नजर डाल कर देखें कि कौन सी रेखा या लक्षन छूट गया है जिससे सवाली के प्रस्न का उत्तर मिल सकता है इस्पस्ट उत्तर के लिए दोनों हाथ देखने चाहिए यदि प्रश्ण का उत्तर निराशा जनक हो तो उसे इस्पस्ट बताने की वजाए मीठी चास्नी में लपेट कर बताएं निराश व्यक्ती में आशा का संचार करना पामिस्ट का करतव्य है यदि कोई सवाली अपना प्रश्ण इस्पस्ट बताने की बजाए गोल मोल बात करे तो उसे बता दें की कोई डॉक्टर रोप के पूरे लक्षन समझे बिना दवाई नहीं देता ठीक से भविष्य पढ़ने के लिए सारी इस्थिती को बताना सवाली के अपने लाब के लिए है प्रश्ण चाहे एक हो या दो हाथ के पूरे लक्षन देखने से सही उत्तर मिलता है यदि उसका प्रश्ण ब्यापार और रोजगार के विशय में है तो साथ ही यह भी पूछें कि उसके सामने सुझाव या प्रस्ताव क्या है उन्ही सुझावों और साधनों की सीमा में उत्तर देना हितकर है यदि आप वैज्यानिक पामिस्त्री के अनुसार हाथ देखना चाहते हैं तो आपका ब्यवहार एक डॉक्टर जैसा एक मनुवैज्यानिक जैसा होना चाहिए कोई भी डॉक्टर अपने रोगी का रोग समझने के लिए उसकी पूरी हकीका सुनता है फिर दवाई सुझाता है जरुरत पड़ती है तो ब्लड टेस्ट, यूरिन टेस्ट, एक्सरे आदी देखता है जो पामिस्त के पास आता है उसे कोई परिशानी होती है उसका इलाज को करना है किन्तु वह पामिस्त के पास आकर पहेली की तरह सब कुछ बुझवाना चाहता है बूझना ठीक भी निकल सकता है गलत भी हो सकता है लेकिन हम ऐसा रिस्क नहीं लेते हमने अपने कंसल्टेशन रूंग में एक नोट टाइप कराकर चिपकाया हुआ है जिस पर लि अपना प्रस्ण और समस्या इसपस्ट बताईए इससे आपका भविष्च्य पढ़ना सुगम होगा किसी भी सवाली का हाथ किसी अन्य व्यक्ति के सामने मत पढ़े चाहे वै उसका घनिस्ट मित्र या परिवार का व्यक्ति जीवन साथी पती या पत्नी ही क्यों ना हूँ क्योंकि हाथ में ऐसे गुप्त बेच छिपे रहते हैं जिनका किसी अन्य के सामने खुलना व्यक्ति पसंद नहीं करता किन्तु अकेले में वै ऐसे रहस्यों को स्वीकार कर लेता है स्वार्थ, प्रेम, कामभाव, आदी अनेग विशय व्यक्ति किसी अन्य के सामे स्वीकार नहीं करता इससे पामिष्ट को लगता है कि वह कहीं दिशा तो नहीं भटक गया इसलिए सवाली और पामिष्ट दोनों के लिए अच्छा है कि हस्ट पठन के समय तीसरा प्यक्ति उपस्तित ना हो यह सारा विवरंट सवाली को बताने की जरुवत नहीं उसे केवल यही बताना है कि हमारा नियम है कि किसी के सामने हाथ नहीं देखते सवाली लड़की या इस्त्री हो तो कभी-कभी अकेले पन का नियम तोड़ना भी पड़ सकता है ऐसी दशा में किसी अन्य की मौजुदगी में उतना ही बताएं जितना सवाली स्वीकार कर सके परवर आदी हाथ के लक्षणों को देखने से प्रवत्ती का पता चलता है उनमें सवाली की रूची नहीं होती कोई सवाली यह जानने नहीं आता की उसमें कामभाव के कितनी मात्रा है या उसमें एहमभाव की मात्रा कम है या अधिक है अथवा उसकी चतोर्ता धोके की सीमा को छू रही है या उचित अनुचित पर आधारित है इत्यादी यह सारी जानकारी पामिस्ट के अपने समझने के लिए सवाली के प्रस्णों का उत्तर देते समय यह जानकारी पामिस्ट के काम में आती है अनिधा सवाली तो अपने प्रस्ण का दो टूक उत्तर चाहता है वास्तविक हाथ की तुलना में हाथ के प्रिंट में रेखाएं अधिक इसपस्ट दिखाई देती हैं इसलिए हाथ का प्रिंट लेकर उसका अध्यनन करना चाहिए पर्वतों का उभार उनकी आविक्सित अवस्ता हतेली का रंग ये प्रिंट नहीं आते बिवाह रेखा अर्थात कामभाव की रेखा नहीं आम तौर प्रिंट में नहीं आती इन सब को पहले से नोट कर लेना चाहिए इसके पस्चाद अंगूटे वा मनी बंद की रेखाओं सहित पूरे हाथ का प्रिंट लेना चाहिए हमारे इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपको हमारे ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर जरूर बताएं और जो इस चैनल पर नए हैं वह हमारे चैनल इंफर्मेशन सेंटर को सब्सक्राइब कर ले आप हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें धन्यवाद लाएप ले शर्मेशन दडन से बॉक्ते हैं झाल झाल